kawasaki ने 1 अक्टूबर 2022 को शुरू होने वाली एक नई मोटरसाइकिल का टीजर जारी किया है। जबकि टीजर क्लिप बाइक को स्वयं नहीं दिखाता है, यह ZX लोगो दिखाता है, यह संकेत देता है कि नया उत्पाद निंजा ZX 4R हो सकता है। अगस्त में लीक हुए दस्तावेजों से पता चला कि kawasaki ninja ZX 4R में तीन सौ निन्यानवे सीसी का इनलाइन फोर इंजन होगा। हालांकि प्रदर्शन के आंकड़े अभी सामने नहीं आए हैं, हम उम्मीद करते हैं कि यह लगभग 70 पीएस का होगा। परिप्रेक्ष्य के लिए ZX 25 R पंद्रह पाँच सौ आर पी एम पर उनचास डॉट नौ पी एस और चौदह पाँच सौ आर पी एम पर बाईस डॉट नौ एन बनाता है। टाइम्स ब्रेकिंग kawasaki की सबसे किफ़ायती बाइक यहाँ है। टाइम्स द वन राइड 2022 में भाग लेना और रॉयल एनफील्ड हंटर 350 के साथ सप्ताहांत बिताना। टाइम्स kawasaki ninja 400 रोड टेस्ट की समीक्षा KTM RC 390 की विशेषता सर्वश्रेष्ठ, लेकिन किस कीमत पर? दस्तावेज से यह भी पता चला कि बाइक दो वेरिएंट में आएगी, ZX 400 PP और ZX 400 SP। हालांकि दोनों के बीच अंतर का अनुमान लगाना मुश्किल है। SP में बेहतर हार्डवेयर की सुविधा होगी, जबकि PP संस्करण अमेरिकी बाजार में ABS से रहित हो सकता है। kawasaki ninja ZX 4R के भारत में आने की संभावना नहीं है, इसकी उच्च उत्पादन लागत के कारण। निंजा 400 की कीमत चार दशमलव नौ नौ लाख रुपए एक्स शोरूम इंडिया को ध्यान में रखते हुए ZX 4R की कीमत इससे काफी अधिक हो सकती है। इसे kawasaki ninja 650 जैसी मध्य विस्थापन बाइक की लीग में रखा जा सकता है।